हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का HOME SCIENCE classes में स्वागत है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, गृह व्यवस्था एक बांध के समान है जिसके द्वारा संसाधनों को नियमित किया जाता है, किसने कहा है? यह कथन राजमल देवदास का है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, गृह प्रबंध है। गृह प्रबंध क्या होता है? गृह प्रबंध उद्देश्यों की पूर्ति के लिए संसाधनों का प्रबंध है जिसके माध्यम से घर में कला एवं अन्य परेशानियों से बचाव होता है। तो सही आंसर ऑप्शन डी, उद्देश्यों की पूर्ति के लिए संसाधनों का प्रबंध। नेक्स्ट है, कला के तत्व हैं। कला के तत्व हैं रेखा, रंग, सतह, नमूना। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, गृह प्रबंध की प्रक्रिया में गतिविधियों का सही अनुक्रम बताइए। गृह प्रबंध की प्रक्रियाओं में जो सही गतिविधियों का अनुक्रम है वह है ऑप्शन बी, आयोजन, संगठन, क्रियान्वयन, मूल्यांकन। नेक्स्ट, रग प्रकार है। रग एक ऐसा प्रकार है जो फर्श बिछावन के अंतर्गत आता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, फर्श बिछावन। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन प्रबंध का कार्य है? किसी भी घर या संस्था में प्रबंध का मुख्य कार्य कार्य का विभाजन करना है। इससे घर एवं संस्था में आसानी से सभी कार्य किया जा सकता है। तो सही आंसर ऑप्शन डी, कार्य का विभाजन। नेक्स्ट है, अनुपात से तात्पर्य है मापों एवं चित्रों का एक दूसरे से संपूर्ण रूप से संबंध। यह कथन है, यह कथन स्टेला सुंदरराज का है। नेक्स्ट है, कार्य व्यवस्था को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक है। तो कार्य व्यवस्था को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक योजनाबद्ध होकर कार्य करना होता है। नेक्स्ट है, उत्तम गृह सज्जा के लिए अनिवार्य है। उत्तम गृह सज्जा के लिए विशिष्ट कलात्मक अभिरुचि, सौंदर्य बोध तथा सूझबूझ की आवश्यकता होती है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, अभिरुचि तथा सौंदर्य बोध। नेक्स्ट है, गृह प्रबंध गृह विज्ञान का कौन सा महत्वपूर्ण अंग है? गृह प्रबंध गृह विज्ञान का पहला महत्वपूर्ण अंग है।
नेक्स्ट है, पाश्चात्य यंत्र जो रसोई गृह में काम नहीं आता है। तो पाश्चात्य यंत्र जो रसोई घर में काम नहीं आता वो है कारपेट स्वीपर, ऑप्शन डी, या फर्श बिछावन के काम में आता है। नेक्स्ट है, बड़े फर्नीचर पर किस तरह का कपड़ा लगाना चाहिए? तो बड़े फर्नीचर में बड़े-बड़े फूलों का कपड़ा लगाना चाहिए, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, दीवारों की फुटिंग कहलाती है। दीवारों की फुटिंग प्लिंथ बीम कहलाती है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है नेक्स्ट है, प्रस्तावित मकान का चित्रात्मक दृश्य कहलाता है। प्रस्तावित मकान का चित्रात्मक दृश्य तीन आयामी नक्शा कहलाता है। नेक्स्ट है, रसोई घर के वास्तुशिल्पी आकृति में निम्नलिखित शामिल है। तो रसोई घर के वास्तुशिल्पी आकृति में इसके अंतर्गत वायु संचालन, नलसाजी और फर्श सम्मिलित है। नेक्स्ट है, बैठने के अच्छे स्थान की आवश्यकताओं में निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त है? तो बैठने के अच्छे स्थान की आवश्यकताओं के अंतर्गत संतुलित ट्रंक प्रदान करना और जांघ के ऊतकों के दबाव से बचना, ये दोनों ही सम्मिलित होते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.